सलमान खान के घर के बाहर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाने वालों का पहला सीसीटीवी फुटेज सामने आ गया है। फुटेज में दो बाइक सवार सलमान के गैलेक्सी अपार्टमेंट के सामने से गुजरते हैं। दोनों ने अपने अपने सिरों पर हेलमेट लगा रखा है। एक आरोपी बाइक चला रहा है तो दूसरा पीछे बैठा हुआ है, जिसके हाथ में बंदूक भी है। ये बाइक सलमान के घर के सामने से गुजरती है। बाइक की स्पीड सलमान के घर के सामने आकर स्लो हो जाती है। इतने में पीछे बैठा शख्स बंदूक से फायर करता है। गोली सीधा सलमान खान की बालकनी पर जाकर लगती है। गोली का खोखा उछलकर सलमान की बालकनी में वहीं गिरता है, जहां सलमान खड़े होकर अपने फैंस से मिलते हैं। फॉरेंसिक एक्सपर्ट की माने तो शूटर ने कुल चार गोलियां चलाई हैं। पुलिस को एक लाइव बुलेट भी मिली है। ये लाइव बुलेट बंदूक लॉक करते समय गिरी हुई हो सकती है। पुलिस ने आरोपियों की फोटो भी जारी की है, जिसमें गोली चलाने वाले की शक्ल साफ देखी जा सकती है। पुलिस का मानना है कि दोनों आरोपियों की कद काठी देखकर लगता है कि दोनों महाराष्ट्र के नहीं हैं। हाइट देखकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि दोनों हरियाणा या राजस्थान में से हैं। आरोपियों ने यह हमला बाकायदा सलमान को बताकर किया है। 5 जून 2022 को सलीम खान जॉगिंग पर गए थे, तब वो जिस बेंच पर बैठे थे उन्हें वहां एक चिट्ठी मिली थी। चिट्ठी पर लिखा था कि सलमान का हाल सिद्धू मूसेवाला की तरह करेंगे। लॉरेंस के यूएसए में मौजूद गैंगस्टर भाई अनमोल बिश्नोई ने सलमान के घर हुई फायरिंग की जिम्मेदारी ली है। उसने एक Facebook पोस्ट में लिखा है, ओम जय श्री राम, जय गुरुजी जम्बेश्वर, जय गुरु दयानंद सरस्वती, जय भारत। हम अमन चाहते हैं, जुल्म के खिलाफ फैसला अगर जंग से हो तो जंग ही सही। सलमान खान, हमने तुम्हें ये ट्रेलर दिखाने के लिए किया है ताकि तुम समझ जाओ, हमारी ताकत को और मत परखो। ये पहली और आखिरी वार्निंग है। इसके बाद गोलियां खाली घर पर नहीं चलेंगी। और तुमने जिस दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील को भगवान मानकर रखा है, उसके नाम के हमने दो जानवर पाले हैं। बाकी ज्यादा बोलने की हमको आदत नहीं है। Lawrence Bishnoi group, Goldy Brar group, Kala Jathedi group, Rohit Godara group. फिलहाल सलमान के घर पर इस समय पुलिस जांच कर रही है। उनकी सुरक्षा और चाक चौबंद कर दी गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.